और डिफैम कैसे हो आप सब। तो आज हम बनाएंगे samosa. आपने बहुत सारे रिक्वेस्ट की थी और कमेंट में भी बताया था कि समोसे की रेसिपी पोस्ट करो, तो आज मैं आपके साथ समोसे की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। बस मेरे आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को पूरा देखिए। मैंने पूरे वीडियो में आपके साथ बहुत सारी टिप्स शेयर की है। तो चलिए करते हैं रेसिपी को स्टार्ट। तो समोसे बनाने के लिए सबसे पहले हम आटा लगा लेंगे। मैंने यहाँ पे 1.5 कप मैदा लिया है। आप चाहे तो गेहूं का आटा भी ले सकते हैं या फिर आधा मैदा और आधा गेहूं का आटा भी ले सकते हैं। इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच नमक। और यहाँ आता है हमारा इम्पॉर्टेंट पॉइंट नंबर 1 कि आटा लगाते वक्त हमें इसमें बारीक सूजी डालनी है 2 चम्मच। हम सूजी क्यों डाल रहे हैं ये मैंने आगे आपके साथ शेयर किया है, तो वीडियो पूरा देखिएगा। अब हम इसमें डालेंगे अजवाइन। तो मैंने यहाँ पे छोटी 1 चम्मच भर के अजवाइन ली है और इनको ऐसे क्रश करके डालना है हाथों के बीच में। और अब हम इसमें डालेंगे ऑयल। तो मैंने यहाँ पे 3 से 4 बड़े चम्मच ऑयल लिया था। और अगर आपको बहुत ज़्यादा खस्ता चाहिए समोसे तो आप तेल के जगह पे घी डाल सकते हैं। जितना हमने तेल लिया था उतना ही आपको घी लेना है। और अब हम इन सभी इंग्रेडिएंट्स को मैदे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें कुछ इस तरह से मैदे का टेक्सचर चाहिए। जब मैं इसको हाथ में दबा रही हूँ तो ये एकदम उसका शेप जो है वो रिटेन कर रहा है। जैसा ब्रेड क्रम्स का टेक्सचर होता है वैसे ही हमें मैदा का टेक्सचर आने तक इसको मिक्स करते रहना है। और यहाँ पे आता है हमारा इम्पोर्टेंट पॉइंट नंबर 2। आटा लगाते वक्त हमें जो पानी यूज़ करना है वो हमें थोड़ा सा गुनगुना गर्म पानी लेना है। ये बस इतना ही गर्म पानी है जितना हम इजीली पी सके, तो ज़्यादा भी गर्म पानी नहीं लेना है। और ये गर्म पानी इसलिए मैंने डाला है क्योंकि हमने जो सूजी डाली है ना वो बहुत जल्दी फूलेगी अगर हम गर्म पानी से आटा लगाएंगे। फिर हमें ज़्यादा देर के लिए सूजी फूलने का वेट भी नहीं करना पड़ेगा और आटे को ज़्यादा देर के लिए रेस्ट पर भी नहीं रखना पड़ेगा। और आटा लगाते वक्त हमें पानी एकदम कम ऐड करना है, थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करते जाना है और मिक्स करते जाना है। और हमें यहाँ पे ऐसे हार्ड आटा लगाना है जिससे हमारे जो समोसे हैं वो एकदम खस्ता बने और क्रंची बने। अगर आपसे पानी ज़्यादा हो गया या फिर थोड़ा सा सॉफ्ट आटा लग गया तो पूरी जैसा टेक्सचर आएगा समोसे का। तो इस बात का हमें ध्यान रखना है कि पानी थोड़ा थोड़ा करके ही ऐड करना है। तो यहाँ पे मैंने आटा अच्छे से लगा लिया है। अब उसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगा के हम इसे रेस्ट करने रख देंगे। अब हम क्या करेंगे, इस आटे को ढक देंगे और इसे तब तक रेस्ट करने देंगे जब तक हमारी स्टफिंग नहीं बन जाती। और अब हम समोसे की एकदम मज़ेदार सी स्टफिंग बनाएंगे। उसके लिए मैंने पैन में 2 चम्मच ऑयल लिया है। उसमें अब हम डालेंगे अदरक। तो मैंने यहाँ पे 1.5 इंच अदरक के टुकड़े को ग्रेट कर लिया है। और 1 चम्मच हरी मिर्च डालेंगे बारीक कटी हुई। इन दोनों को हम तेल में 1 से 2 मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे। आप कितना तीखा खाते हैं उसके हिसाब से आप मिर्च की क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ कढ़ी पत्ता, इसको करी लीव्स भी बोलते हैं। ये ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद नहीं है तो आप स्किप कर दीजिए, लेकिन इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है स्टफिंग में। और ये सभी चीज़ें अच्छे से भुन चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी। हल्दी का भी कच्चापन जाने तक इसको हमें भून लेना है।
और फिर हम इसमें डालेंगे ये उबले हुए आलू। तो मैंने यहाँ पे 4 से 5 आलू लिए थे, उनको उबाल के सिर्फ मैश करके लिया है। आप चाहे तो ग्रेट करके भी ले सकते हैं, लेकिन ये जो छोटे बड़े टुकड़े रहते हैं ना समोसे में, वो अच्छे लगते हैं, तो मैंने इसको ऐसे हाथ से मैश कर लिया है। इसमें सूखे मसाले डाल देते हैं। तो मैंने इसमें डाला 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 1 चम्मच धनिया पाउडर, 1 चम्मच गरम मसाला, 1 चम्मच chat मसाला या फिर आप आमचूर पाउडर भी डाल सकते हो, और 1 चम्मच नमक। मिक्स कर लेंगे सभी मसालों को। मैं जब भी समोसे की स्टफिंग बनाती हूँ तो उसमें राई, जीरा या फिर प्याज, लहसुन वो कुछ भी नहीं डालती हूँ। अगर आपको पसंद है तो आप वो डाल सकते हो, लेकिन जो ऑथेंटिक समोसे की फीलिंग रहती है वो सेम इसी तरीके से बनती है जो मैंने आपके साथ आज शेयर किया है। आप चाहे तो इसमें मटर डाल सकते हो, मेरे पास अवेलेबल नहीं थे इसलिए मैंने नहीं डाले हैं। आप एक बार ये फीलिंग ज़रूर ट्राई करके देखिए, आपको बहुत पसंद आएगी और इससे समोसे जो है वो एकदम मार्केट जैसे बनेंगे। जैसे हम मार्केट में खाते हैं ना समोसे, वैसे ही सेम टेस्ट आता है इस स्टफिंग के वजह से। तो स्टफिंग यहाँ पे अच्छे से मिक्स हो गई है और मैंने बाउल में निकाल ली है। आटे ने भी अच्छे से आराम कर लिया है, यानी कि 15-20 मिनट हमने जो स्टफिंग बनाई तब तक इसको अच्छे से रेस्ट मिल गई है। सूजी भी अच्छे से फूल चुकी है और अब हम आटे को डिवाइड करेंगे छोटे छोटे पोर्शंस में। तो ऐसे ही इक्वल पोर्शंस में हमें आटे को डिवाइड कर लेना है। मुझे यहाँ पे छोटे समोसे बनाने थे, यानी कि छोटे साइज़ के, तो इसलिए मैंने यहाँ पे इतने सारे पोर्शंस में डिवाइड किया है। आपको अगर बड़े समोसे बनाने हैं तो आप 5 से 6 पोर्शंस में डिवाइड कर दीजिए आटे को। अब हम आटे को बेलना चालू करेंगे। तो यहाँ पे हमें थोड़ा सा ओवल शेप में यानी लंबाई में बेलना है आटे को। हमें इसे बेलते वक्त कोई भी आटा या फिर ऑयल लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने अच्छे से आटा गूंथा होगा तो हमें ऑयल या फिर आटे की ज़रूरत नहीं पड़ेगी बेलते वक्त। तो आप देख सकते हैं मैंने इसको कितना लंबा बेला है। अब हम क्या करेंगे, इसको बीच में से कट करेंगे। बहुत लोगों को समोसे को शेप देना थोड़ा सा मुश्किल लगता है, इसलिए मैंने आपको आज एकदम इजी वाला तरीका बताया है। तो हमने क्या किया, हमारी जो रोटी बेली थी हमने उसको बीच में से कट कर लिया और जहाँ से हमने कट किया है ना वहाँ के आधे पोर्शन पे हमें पानी लगा लेना है। ऐसा करने से हमारे जो किनारे हैं समोसे के वो अच्छे से चिपक जाएंगे और तेल में डालने के बाद खुलेंगे नहीं। इस तरह से हमें आधे पोर्शन में उंगली की मदद से पानी लगा लेना है और फिर दूसरा जो एंड है उसको ऐसे पकड़ के घुमा के हमें कोन बनाना है। सिंपली हमारा जो दूसरा एंड है उसको हमें पकड़ के एक बार घुमाना है और घुमा के जिधर हमने पानी लगाया था उस एंड के अंदर के हिस्से में चिपका देना है। बहुत इजीली ये कोन्स हमारे बन के तैयार हो जाएंगे। थोड़ी सी प्रैक्टिस करने पे आपको ये बहुत इजीली जम जाएगा। बस थोड़ा सा प्रेशर लगा के हमें अंदर की साइड जो है वो अच्छे से चिपकानी है। और इस तरीके से कोन तैयार होने के बाद उसमें हम डालेंगे 1 से 2 चम्मच हमारी मज़ेदार आलू वाली स्टफिंग। समोसे में ज़्यादा आलू की स्टफिंग अच्छी नहीं लगती, मतलब ज़्यादा नहीं भरना अच्छा लगता है, लेकिन आपको अगर लगता होगा तो आप थोड़ी सी ज़्यादा भी भर सकते हैं। मतलब आपको जैसे अच्छा लगता है आप वैसे भरिए। और भरने के बाद हमने क्या करना है, इसके जो बाहर वाले जो 2 कॉर्नर्स रह जाएंगे वो हमें ऐसे चिपका लेने हैं, तो वो भी हमें पानी लगा के ही चिपकाने हैं। तो इतने ईजिली हमारे समोसे बन के रेडी हो जाएंगे। और आप इसका शेप देख सकते हैं, हमने इसे एकदम मार्केट जैसे बनाया है। इसी तरह से अब हम दूसरे भी समोसे बना लेंगे।
एक किनारे पर हमें पानी लगा लेना है आधे हिस्से तक और फिर दूसरे किनारे को लेकर फोल्ड करेंगे एक बार और इस किनारे पे चिपका देंगे। हमने आटा लगाते वक्त जो सूजी डाली थी तो मेरे पास बारीक सूजी थी इसलिए मैंने वो ही ले ली 2 चम्मच, लेकिन अगर आपके पास मोटी वाली जो सूजी आती है वो होंगी तो आप एक बार उसे मिक्सी में से चला के वो यूज़ कर सकते हैं। और वो हमने इसलिए डाली थी क्योंकि वो हमारे समोसे को और ज़्यादा क्रिस्पी और क्रंची बनाएगी, हमारे समोसे को अच्छा सा क्रंच देगी और ऐसे खस्ता बनाएगी, क्योंकि हमने इसमें घी नहीं डाला है। अगर हमने इसमें घी डाला तो हमें सूजी डालने की इतनी ज़रूरत नहीं है, लेकिन हमने ऑयल डाला है इसलिए सूजी डालने से इसका टेक्सचर बहुत ज़्यादा इम्प्रूव होगा, बहुत खस्ता और क्रंची बनेगा। और बहुत लोगों की ऐसी शिकायत रहती है कि जब हम घर पे समोसे बनाते हैं तो वो तलने के बाद उनके ऊपर ऐसे बड़े बड़े बबल्स आ जाते हैं। ऐसा होने के 3 कारण हैं। पहला ये है कि जब हम आटा लगाते हैं तो वो थोड़ा सा सॉफ्ट अगर हो गया तो उसके वजह से भी स्पॉट्स आते हैं। दूसरा कारण ये है कि आटा लगाने के बाद हमें आटे को कम से कम 15 मिनट के लिए तो भी रेस्ट करने देना होता है, और अगर हमने आटा लगा के तुरंत ही समोसे बनाए तो भी वो बबल्स आ सकते हैं। और तीसरा और सबसे इम्पॉर्टेंट कारण है कि हम उसे कैसे तलते हैं, तो वो मैंने आपके साथ आगे शेयर किया है, आप ध्यान से देखिए। और यहाँ पे आता है हमारा इम्पॉर्टेंट पॉइंट नंबर 3, या फिर आप इसे एक इम्पॉर्टेंट टिप भी बोल सकते हैं। हम जब भी तेल गरम करते हैं कुछ भी चीज़ फ्राई करने के लिए, तो हमें तेल गरम होने के बाद उसमें सिर्फ एक पिंच यानी कि चुटकी भर जितना नमक डालना है। नमक डालने से क्या होगा, हम जो कुछ फ्राई कर रहे हैं वो ज़्यादा तेल एब्जॉर्ब नहीं करेगा। तेल थोड़ा सा गर्म होने के बाद उसमें हम समोसे डालेंगे। और यहाँ पे आता है हमारा इम्पॉर्टेंट पॉइंट नंबर 4, जो है हमारा थर्ड रीज़न कि बबल्स क्यों आते हैं समोसे के ऊपर। ये सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट स्टेप है कि यही डिसाइड करेगा कि हमारे समोसे अच्छे बनेंगे या ख़राब। हमें समोसे डालते वक्त तेल को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं रखना है। थोड़ा सा तेल जब मीडियम गर्म होगा तभी हमें समोसे डालने हैं और गैस की फ्लेम जो है हमें पूरे समोसे तलने तक मीडियम से लो के बीच में ही रखनी है। अगर हमने हाई फ्लेम पे समोसे को तला तो 100% उसके ऊपर वो बबल्स आएंगे और जिसकी वजह से समोसे का टेक्सचर पूरा ख़राब हो जाएगा। इस तरीके से फ्राई करने में हमें थोड़ा सा टाइम ज़रूर ज़्यादा लगेगा, लेकिन हमारे समोसे भी उतने ही अच्छे बनेंगे। यहाँ मैंने सभी समोसे तल लिए हैं और आप देख सकते हैं एक भी समोसे के ऊपर बबल्स नहीं आए हैं। आप इसका टेक्सचर देख के ही समझ गए होंगे कि समोसे कितने अच्छे बने हैं। बाहर से एकदम खस्ता और क्रंची, अंदर से एकदम सॉफ्ट आलू की फीलिंग। एक बार मैं आपको इसकी आवाज़ भी सुना देती हूँ कि ये कितनी क्रंची बने हैं। तो जैसे कि आपने सुना ही होगा कितनी अच्छी कवरिंग बनी है हमारे समोसे की। आप में से बहुत लोग है ना मेरे वीडियोस देखते तो है लेकिन सब्सक्राइब ही नहीं करते, तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए, ये एकदम फ्री है और इससे मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट भी कीजिए। तो मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए bye bye, take care, stay tuned.